हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो ये मैंने लच्छा पराठा बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी और बहुत अमेजिंग बन के तैयार होता है। तो इसके लिए मैंने maida का आटा लिया है। आप अगर गेहूँ के आटे का बनाना चाहते हैं तो उसका भी बना सकते हैं, तो लेकिन अगर मैदे के आटे का बनाएंगे तो एकदम बाज़ार जैसा टेस्ट आएगा। तो इसके लिए फिर मैंने टेस्ट टू Salt इसमें डाला है। ज़्यादा Salt ना डालें क्योंकि जिसके साथ आप खाओगे तो उसका भी Salt रहेगा तो ज़्यादा हो सकता है। तो वैसे भी आटे में कम Salt डालना चाहिए। और थोड़ा सा मैंने vegitable oil यूज़ किया है, मस्टर्ड ऑयल ना यूज़ करें क्योंकि फिर जो उसकी महक जो होती है ना वो आटे में आ जाती है। तो इस तरीके से आप गोदे ना, और ऐसे गोदे जो हाथ में कंबाइंड हो जाए ऑयल डालने के बाद। अगर ऐसा हो रहा है तो फिर इस स्टेज में आप थोड़े थोड़े पानी डालकर एक सॉफ्ट सा डो बना लें। तो आप देख सकते हैं मैंने एकदम सॉफ्ट सा डो बना लिया है और इसको ढक के ना मैंने रेस्ट पे रख देना है। पहले तो इसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लें क्योंकि ये आटा और भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो ऑयल ग्रीस करने के बाद मैंने इसको एकदम ढक के रख दिया रेस्ट पे। आप देख सकते हैं मैंने किचन टॉवल से इसको ढक कर अच्छे से रख दिया रेस्ट पे। तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट मैंने इसको ढक कर रखा था। उसके बाद आटा एकदम सॉफ्ट हो गया। देख सकते हैं किस तरीके से सॉफ्ट हो गया। आप जिधर भी इसको घुमाओ ये ईज़िली घूम जाता है और बहुत ही अच्छे तरीके से सॉफ्ट होता है। अगर इस तरीके मेरे मेथड से आप अगर आटा गो अब गूँदोगे तो एकदम सॉफ्ट सा हो जाएगा। तो फिर मैंने इसको एक साइज़ का मतलब बॉल निकाल लिया इतने बड़े बड़े पीसेस में। तो सारा मैंने पहले इकट्ठा कर लिया जितना मुझे बनाना था, तो सारा मैंने बॉल पहले बना लिया। उसका आप देख सकते हैं मैंने इतना सारा बॉल्स तैयार किया। सारे एक जैसे होते हैं, सेम सेम। अगर एक साथ अगर बना लो ना तो इजी होता है। तो फिर उसके बाद मैंने थोड़ा सा सूखा आटा लिया और जो पहला बॉल था ना, फिर उसके बाद मैंने हाथों से उसको थोड़ा फैला लिया। हाथों से फैलाने से क्या होता है ना कि आपकी जो रोटी होती है ना वो ईज़ी ईज़िली अच्छे से गोल हो जाती है बेलने से और ज़्यादा मेहनत नहीं लगता है, नहीं तो ऐसे में थोड़े मेहनत लगेंगे। तो आप इस तरीके से बेल लें और अच्छे से बेल लें। रोटी अगर आपकी थोड़ी सी टेढ़ी भी रही तो मसला नहीं है, क्योंकि आपको फिर से इसको क्योंकि दोबारा प्रोसेस रहता है इसको बेलने का। थोड़ा सा ऑयल डालें। ऑयल डालने के बाद फिर जब ऑयल डाल डाल लेना तो उसके बाद हाथों से अच्छे तरीके से इसको फैला लें सारे ऑयल को। फिर जो आपका सूखा maida ले लें आप और पूरी रोटी में अच्छे तरीके से फैला लें। और फिर जैसे आप बचपन में स्कूल टाइम में पेपर का पंखा नहीं बनाते थे, उस तरीके से इसको अच्छे से मतलब उस तरीके से ही अलट पलट के आप इसको बाइंड कर लें और फिर गोल सा शेप दे के और सर्कल सा इसको रोल बना लें। और इसके आप देख सकते हैं किस तरीके से बन गया। इसी तरीके से सारा मैंने तैयार कर लिया और थोड़ा सा ऑयल ऊपर से और स्प्रेड कर दिया ताकि ये जो लच्छा पराठा है ना, ऑयल के बिना कुछ भी नहीं है। आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि गर्मी में ज़्यादा घी नहीं है मतलब खाया जा सकता है, इस वजह से थोड़ा ऑयल डाल दें ऊपर से तो आपका जो लच्छा पराठा है ना और भी सॉफ्ट और एकदम जब आप पकाओगे ना तो एकदम से खिले खिले से होंगे। फिर से मैंने ढककर इसको तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए रख दिया और जब वो रेस्ट पे हो गया तो फिर से मैंने हाथ लेकर इसको अच्छे से हाथों से फैला लें। अगर आप सूखे आटा का यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट ना यूज़ करें तो बेहतर है, क्योंकि जब सूखा आटा डालेंगे तो फिर लच्छा पराठा जो आपके हैं वो थोड़े से अच्छे नहीं रहेंगे। इस तरीके से ये आपके ऑयल लगे रहते हैं ना तो ईज़िली आराम से आपके रोटी फैल जाते हैं बेलने से। बेल कर आप अच्छे से तैयार कर लें। और देख सकते हैं आप किस तरीके से बिना ही सूखे आटे के अच्छे तरीके से बेल जाता है। और इस तरीके से आप बेलें ना तो बहुत अच्छे से बेल जाता है। और इतना ना ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा मोटा हो, इस तरीके से आपने रोटी को रखना है। फिर मैंने तवा गरम कर लिया था पहले ही और इसको एक साइड से थोड़ा पकने दिया, ज़्यादा ना पकने दें एक साइड से। हल्के हल्के बबल्स आ जाएँ तो आप रोटी पलट दें और इस तरीके से अच्छे से दूसरी साइड पकाएँ। जो दूसरी साइड अच्छे से पक जाए ना तो ऑयल डालकर हल्का ऑयल डालें, क्योंकि आपने आटे में भी ऑयल डाला है, फिर ऊपर से रेस्ट पे रखने टाइम भी ऑयल डाला है तो इस वजह से थोड़ा ऑयल डालें, ज़्यादा ऑयल यूज़ हो गया है वैसे भी पराठे में। तो इस तरीके से दोनों तरफ़ से सेक लें, देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसके लेयर्स निकल के आए हैं। ये सब अगर आपने ऑयल डालकर सूखा आटा जो ऊपर से डाला था ना, ये सारा कमाल उसी का है और बहुत ही अच्छे तरीके से इसके लेयर निकल कर आते हैं। आप ज़रूर ये तरीका अपनाएँ। मैंने इससे पहले भी बहुत सारे लच्छे पराठे के वीडियोस डाले हैं, वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डाले हैं। उस तरीके से भी आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ है। और मुझे कमेंट में बताएँ कि आप किस तरीके का लच्छा पराठा बनाते हो और किसके साथ आप खाते हो। मैंने ये मटर पनीर के साथ सर्व किया था। आप मेरा अगर पिछला वीडियो देखे होंगे तो ये मैंने मटर पनीर का वीडियो डाला हुआ है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर लाजमी कर दीजिएगा। Thank you, enjoy.